असलाम अलेकुम जी and welcome back to my channel उमीद है कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे खेरी से होंगे and guys I am here with a new video और आज की वीडियो है बहुत जादा interesting उन लोगों के लिए जो हैं अंडर वेट और जो अपना वेट गेन करना चाहते हैं so today's video is totally about weight gain के weight gain के लिए आपको कौन-कौन सी tips को follow करना है weight gain के लिए आपको किस तरह का diet plan follow करना है और कौन-कौन सी healthy food items को अपनी diet में include करके आपने healthy weight gain करना है तो आज की वीडियो totally इसके उपर होगी बहुत ही जादा लड़के और लड़कियां उनका ये problem होता है खाते हैं लेकिन हमें लगता नहीं है तो उसका reason एक ये हो सकता है कि अगर तो आपको कोई underlying condition नहीं है तो मतलब कि अगर बहुत से conditions होती है जिनमें आपको weight gain नहीं हो पाता like hyperthyroidism hyperthyroidism के case में आपको weight gain नहीं होता इसे तरह बहुत सी underlying causes हो सकती है जिसके और आपका weight gain नहीं हो पा रहा ठीक है अगर इस तरह की underlying cause नहीं है तो second reason ये हो सकता है कि आप अपने proper meals नहीं ले रहे हैं यानि breakfast, lunch and dinner आप proper time के उपर अपने meals नहीं ले रहे हैं बहुत से नड़के नड़कियां बहुत सी आजकल teenagers का यही है कि वो सुबह को लेट उठते हैं breakfast उनका होता है बारा बजे और बारा बजे breakfast का time नहीं होता आपके breakfast का time होना चाहिए है आठ से नो बजे के दरम्यान और वो क्या करते हैं बारा बजे उठते हैं और बहुत जादा फिर पीरेड आपो नी को बहुता है बूख लगती है तो आप अपने पूरे तीन जो मील्स हैं पाथेён। खायर होते है तो आपने अपने तीनों मील्स लेने कशी एक भी मील्स कोई जो moralरी में वह आठ से नो बज़े के दरमयान हो जाना चाहिए आपका लांच जो है वह एक से दो बज़े के दरमयान हो जाना चाहिए लांच के बाद आपने पीच में कोई स्नैक्स भारा भी लेने हैं पिर इसके बाद डिनर का टाइम आजाना चाहिए तो डिनर का टाइम आपका आठ से पहले प्री बेफस्त करना है प्री बेबेफस्ट में आपने मिल्कषेक बनाना है जिसमें आपने एक लास दूट लेकी ऐा आपने क्वाज नाताशे से पहले आप फिर उसके बाद आता है आपका नाश्ता नाश्ता भी आपने हेल्दी करना है यानि आप पराठा इस्तमाल कर ले नाश्ते में उसके साथ आप देही इस्तमाल कर ले ले और साथ अंडा ले ले तो ये हो सकता है आपका नाश्ता ये बहुत हेल्दी नाश्ता है उसके बाद न के ये हो गया आपका नाश्ता, आप यहां थो स्मूधी ब हीस्तों कर सकते हैं, स्मूधी भे गइंझ के खलती है, मैं मैं आपको दे देती ओं, मतलब एक कॉई इखा नहीं कर सकते हैं, के पूंनी के चाहिए तो थे जाएं तो ये भी आप इस्तमाल कर सकते हैं उसके लावा आप ड्राइफ फूर्स के इस्तमाल करें जैसा कि पीनर्स हो गए अखरोट हो गए मतलब कि आपने डाइट में मिल्क शेक्स यानि आपने डेरी प्रोड़क्ट का इस्तमाल करना है आपके मिल्स में हर तरह का फूड ग्रूप एड होना चाहिए है लाइक के आप प्रोटीन भी लेंगे आप कार्बो हैड्रेट्स भी लेंगे आप फाइबर्स भी लेंगे आप फैट्स भी लेंगे बहुत से लोग सोचते हैं हम fats लेंगे और हम मुटे हो जाएंगे तो अकेले fats लेने से आप मुटे नहीं हो सकते आप वेट ये नहीं हो सकता अकेले fats लेने से आप मुटे नहीं हो सकते आपको साथ जरूरत है protein की साथ आपको carbohydrates की साथ आपको fibers की आपको तमाम food groups की जरूरत है weight gain करने के लिए तो जिन items में ये तमाम food groups पाय जाते हैं वो आपने इस्तमाल करने हैं आपने सुभा के time पराथा इस्तमाल कर लिए दुपहर के time में या तो एक रोटी या चावल को अगर आप लुपहर में शियुक्त तमाल करें तो या रा तको रोटी में थे में थे मिलका कर सकते हैं इसके छही तो मिलके के लिए रावाँ आप चावल करें the Heart of जब दुपहर में आपने रोटी या चावल में से कोई चीज इस्तमाल कर ली उसके साथ आपने दुपहर में दही भी लेना है साथ आपने सालन भी लेना है सालन में आप कोशिश करें के आप जाधा तर गोश्त खाएं उसके साथ साथ आप दालों का भी इस्तमाल करें आप लें दुपहर को अगर आपने रोटी खाली हुई है रात को दिल नहीं कर रहा तो आप यह कर लें कि आप रात को चावल खा लें राइस खालें राइस के पुरी प्लेट भर ले लें साथ आप कबाब लें साथ आप रायता ले लें साथ आप सैलेड काडले जादा सारा वह फिर दुबारा एक मिल्क शेक का ग्लास पी सकते हैं बनाकर मतलब यह के आप ने दिन में रोटी, चावल, ब्राउन ब्रेड, फूट्स, वेजिटेबल्स इन सब चीजों का इस्तमाल करना हैं इन में तमाम वह फूड ग्रूप्स होंगे जो आपको वेड गेन कराते हैं इन मे इसके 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 कराते हैं और इसके लाव बहुत से लोगों को वता हम हम still building करें करें तो मुसिल building के लिए लाजमी है कि आप दिन में वरक आओ लाजमी करेंगे वरक आूट इस तरह से के आप वेट्ष्टिंग करें बहुत सथ एक्स्ट्रेनेस वरक आउट नहीं करना आप करें weight lifting, weight lifting से यह होगा कि आपके muscles build होते हैं और weight gain होता है तो यह exercises भी कुछ recommend की जाती है weight gain के लिए और बहुत से लोगों का यह होता है कि वो weight gain के लिए junk food खाना शुरू कर देते हैं और बहुत जाता junk food और oily food का इस्तमाल करते हैं जो बहुत गलत है आप weight gain करने का बिल्कुल भी मकसद यह नहीं होता कि आप junk food खाना start कर दें क्योंकि आपने healthy weight gain करना है तो healthy weight gain के लिए आप junk food ना इस्तमाल करें क्योंकि junk food जो है healthy weight gain नहीं कराता उसके इलावा एक important tip यह है कि आपने जब भी कोई मील लेना है उससे पहले आपने पानी जादा इस्तमाल नहीं करना तो यह थी तमाम टिप्स और diet plan जो के आप follow कर सकते हैं यह थी तमाम healthy foods जो आप अपने weight gain में इस्तमाल कर सकते हैं तो अगर आपको वीडियो पस्तान आए तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजएगा और वीडियो को शेयर कर दीजएगा थेंक यू अलाहाफिस